आज हम बात करेंगे किसान के सच्चे साथे की यानि सूपर सीडर की तो क्या है ये सूपर सीडर और इसके क्या फायदा है? ये देखते हैं महिंद्रा का धर्ती मित्र सूपर सीडर किसानों को 3-in-1 सोलूशन प्रदांग करता है जिसमें जुताई, बुआई और सीड बेट कवरिंग जैसी मुख्य प्रक्रिया एक ही बार में संभव हो पाती है केहू और धान की खेती जब एक ही जमीन पर की जाती है तब सूपर सीडर बहुत ही फायदे मन साबित होता है समय और महनत बचाने से किसान की कारिक्षमता और कमाई दोनों में बढ़ोतरी होती है दान की खेती से बचे पराली को अब जलाना नहीं पड़ता क्योंकि सूपर सीडर उसी को मिट्टी में मिला देता है जो आगे जाके खात बन जाती है और मिट्टी का पोईशन भी नश्ट नहीं होता तो बस सूपर सीडर को ट्रैक्टर पर माउंट किया और टिलिंग के साथ सोईंग का काम भी कर लिया एक तीर से दो निशाने महिंद्रा का धर्ती मित्र सूपर सीडर तीन प्रकार की साइजेज में उपलब्द है साथ फीट, आठ फीट और नौ फीट महिंद्रा के धर्ती मित्र सूपर सीडर में है ओफसेट डिस्क असेम्बली जो बुआई को सचोद बनाता है ताकि बीज अपनी योगिस्थल, सामान, अंतर और समान स्तर पर ही बोया जाता है जिससे हवा, पानी और खाथ तीनों बराबर मात्रा में मिल पाते हैं इससे बीज का अंकुरन अच्छा हो पाता है यानी बहतर फसल और बहतर कमाई भी इसका हेवी ड्यूटी मल्टी स्पीड केर बॉक्स आपके ट्रैक्टर का लोड कम करते हुए सरल अपरेशन समिश्चत करता है ताकि लोग मेंटेनिंस कॉस के साथ भी इंप्लिमेंट की लाइफ लंबी हो पाए इस सूपर सीडर की खास बात है LJF ब्लेट जिससे जुताई और बॉआई दोनों में सहूलियत होती है और काम जल्दी हो जाता है धर्ती मित्र सूपर सीडर आकशक पाउडर कोटिंग पेंट से सज्ज है जो देता है उसे बहतर फिनिश इसके अधुनिक और सचोद बीच और खाब मीटरिंग मैकनिजम से आप दोनों की मातरा को किसान और खेती की जरूरत के हिसाब से आसानी से नियंतृत कर सकते हैं सीडिंग यूनिट और रोटावेटर के सरल माउंटिंग और डिस्माउंटिंग संभव है जिससे इस्तमाल और कारी दोनों आसान हो जाते हैं और बाकी के समय में किसान सूपर सीडर को रोटावेटर की तरह भी इस्तमाल कर सकता है ग्राउंड वील की लॉकिंग प्रक्रिया आसान है और इसके बुनने की कोई संभावना नहीं भारी और बड़ा फुट्रेस्ट जिस पर दो व्यक्ति आराम से खड़े खड़े मशीन में बीच और खाद डाल सकते हैं धर्ती विद्र सूपर सीडर से किसान को कई फायदे हैं सबसे बहला ये कि ये समझ और बहनत दोनों बचाता है जहां रोटा वेटर टिलर पुरानी फसल का मल्चिंग और पल्वराइजेशन आसान हो जाता है वहीं सीडर नए बीच बोने का काम करता है और कटी हुई फसल उसी मिट्टी में खाद का काम करती है अब पराली को ना जलाना ना प्रदूशन फैलाना और ना ही जमीन के पोशन को नश्ट करना ताकि बर्यावरन रहे स्वच और स्वस्त और पुरानी कटी फसल से छूटी हुई नमी नई फसल के बीच के उतपादन में उप्योगी साबित होती है फसल फूलती भी है और खिलती भी है देखा आपने रिसर्च और टेकनोलोजी के बल किसानों की सहुलियत और खेती का विकास वहिंद्रा का धर्ती मित्र सूपर सीटर